नमस्कार दोस्तों मैं हूं सीधर आपका स्वागत है सीधर इलेक्ट्रिकल्स पर दोस्तों अभी हम लोग कस्टमर के घर में यह ठीक है अब यह इसमें यह फाल्ट है कि सप्लाई देने पर जैसे स्विच आन करते हैं सीलिंग फैन वह आन नहीं हो रहा है ठीक है मैंने चेक कर रहा है फेज यहां पर अवेलबल है कि नहीं तो फेज सो हो रहा है ठीक ना दोस्तों सप्लाई उधर नहीं जा रहा है इतलिए हम लोग क्या करेंगे जो स्विच है उसके जहां जो रेगुलेटर का आउटपुट सीरा होगा इंपूट होगा ठीक ना उसमें टैच क करना है आगे कि जो रेगुलेटर का आउटपूट वायर है उसको जो सीलिंग फेंग का हाफ वायर है मतलब जो रेगुलेटर का आउटपूट और सीलिंग फेंग का हाफ वायर बोलते हैं उसको तो उसको क्या करना है हमको निकाल लेना है ठीक है और दोस्तों जैसे हम पांके का वायर है उसको डेक्ट phase wire में connect करना है थिक है तो यहां पर फेण अगर चल रहा है तो regulator में खराबी आ चुका है ठीक है switch के output टेक्ट ले नहीं तो कराब नहीं है इसके लिए एक नीचे काई टेमिनल पर और आउटपूट स्विच आउन करके देखना चाहिए फेज अगर ओन हो रहा है तो समझ लेना चाहिए कि हमारा करेंगे तो हम क्या करेंगे इसके बाद आपस्वाइन र Colombia गो कर लिए उसको लिए इसको करना है रह Pan करना के न अ क्यों गर्मी बहुत ज्यादा है इसले इसलिए जो सी दिन फैंक का वायर आया है उसकी लोग डोग कर लेते हैं करके ट्विश्ट लेख glory of दोस्तों हम लोग क्या करेंगे इस तरह करके इसको हम लोग डाइर्क्ट स्विच में आयो करनेंगे डेगूलेटर का नेक्षन दोनों काट के अधर ने टेप मालते में अभी तुरांत मिठी गाए तो इसको डायक्ट पंखे वायर बाले को हम लोग स्विच से कनेक्ट करके उसको अच्छी तरह से टाइट कर तो इस से फाद आचा लगा है दोस्तों कि जो हमारा जब रेगुलेटर खराब होता है तो वहां पर आउट पूट नहीं होगा तो पहले वोड ना कोल को वहीं पर चेक कर लिजे ठीक है पुलारिटिटी भी टेस्ट कर लेना नूटल फेज हो सकता हमाचरों नूटल कंट्रोल हो फेज आ रहा हो फेज कंट्रोल होना तो पूलटिट टेस्ट भी करना जुरूरी है डायरेक्ट करने के पास दोस्तों यह हमारा है फिर रनिंग अवस्ता में आ गया है मतलब रेगुलेटर खराब था इसके बाद दोस्तों हम लोग बोल नहीं कि हमारा थोड़ा धीमा चल का भी दिक्कत है तो इस तरह मैं प्रोप्स यूज करना हूं स्वारी लेकिन है रिस्की तो हम लोग क्या करेंगे जो साकेट में हम लोग इसका जो टर्मिनल है इसको कनेक्ट करेंगे तो दोस्तों यह आ रहा है थोड़ा भी हिल डूल रहा था एक सव अधर बोल्टेज ठी सब्सक्राइब तो अभी हमारे इस घर में तुर्ण तभी पचास लगभग पचास बोल्टेज के लगभग जो वोल्टेज है वह कम है तो इसलिए फंग का थुरा धीम घूम रहा है दोस्तों यह हमारा स्विच है ठीक है यहां सान करेंगे यह स्विच और करेंगे तो पू झाल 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 यहां संग जड़ का तो जोचास इसा पूर सब्सक्राइब तो एल यह जोड़ चुझ है ओल झाल झाल झाल